क्या आप अपने पाचन तंथ को पुनर जीवित करना चाहते हैं और एक स्वस्थ प्रेहदान्थ चाहते हैं? प्रकृति के इमारत, स्वादिष्ट और पोशक तत्वों से भरे फलों की शक्ती से आगे नहीं देखें जो एक स्वस्थ प्रेहदान्थ की कुंजी रखते हैं। इस वीडियो में हम आपके साथ आठ अध्भुत फल साजा करेंगे जो आपके ब्रेहदान्थ को तेजी से साफ करने में मदद कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले की हम उन फलों में उतरें जो ब्रेहदान्थ की सफाई में सहायता करते हैं। आए पहले समझे की ब्रेहदान्थ स्वास्थ्य इतना महत्वपूर्ण क्यूं है। ब्रेहदान्थ, जिसे बड़ी आंथ के रूप में भी जाना जाता है, हमारे समग्र कल्यान में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये हमारे शरीर से अप्षिष्ट और विशाक्त पदार्थों को खत्म करने में मदद करता है, पानी के संतुलन को नियंत्रत करता है, और आवश्यक पोशक तत्वों को अवशोशित करता है। एक स्वस्त प्रेधांत बेहतर पाचन, बेहतर प्रतिरक्षा और यहां तक की वजन प्रबंधन में योगदान देता है। की हमारे शरीर में हानिकारक विशाक्त पदार्थों का संचे जैसे मुद्दे हो सकते हैं। इन चिंताओं को दूर करना और हमारे ब्रेधांत को साफ करने और समर्थन करने के लिए कदम उठाना महत्वपूर्ण है। आएए अब शीर्ष आठ फलों का पता लगाएं जो आपके ब्रेधांत को तेजी से साफ करने और पाचन स्वास्थय को बढ़ावा देने में मदद करते हैं। एक, पपीता, हमारी सूची में पहला शक्तिशाली पपीता है। पपैन जैसे पाचन एंजाइमों में समर्धा, पपीता ब्रेधांत स्वास्थय का समर्थन करने के लिए एक उत्कृष्ट फल है। पपैन एक प्रोटीलिटिक एंजाइम है जो प्रोटीन की पाचन में सहायता करता है। यह एंजाइम भोजन को अधिक कुशलता से तोड़ने में मदद करता है, चिकनी पाचन की सुविधा प्रदान करता है और ब्रेहदांत में बिना पचे भोजन की निर्मान को रोकता है। पपीता आहार फाइबर, विशेश रूप से घुलन शील फाइबर का भी एक अच्छा स्रोट है। फाइबर नियमित मल त्याग को बनाए रखने और कब्ज को रोकने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये हमल में थोप जोड़ता है, इसे नर्म करता है और ब्रहदांत के माध्यम से इसके मार्ग को बढ़ावा देता है। बलकि ये आपके कोलन को भी खुश रखता है। सेब आहार फाइबर में सम्रिध है, विशेश रूप से अगुलन शील फाइबर जिसे सेल्यू लोज के रूप में जाना जाता है. इस प्रकार का फाइबर मल में थोक जोड़ता है और नियमित मल त्याग को बढ़ावा देने में मदद करता है. मल की मात्रा बढ़ा कर सेब कब्ज को रोकने और ब्रेदांतर से अप्षिष्ट के उन्मूलन का समर्थन करने में मदद कर सकता है. सेब में पैक्टिन नामक एक घुलन शील फाइबर भी होता है. पैक्टिन पाचन तंतर में पानी को अवशोशित करके और जेल जैसा पदार्थ बनाकर एक प्राकृतिक कोमल रेचक के रूप में कार्य करता है. यह मल को नर्म करने और ब्रेदांतर के माध्यम से इसके आंदोलन को सुविधा जनक बनाने में मदद करता है, विशाक्ट पदार्थों और कच्रे को हटाने में सहायता करता है. इस फल में पानी की मात्रा भी अधिक होती है, जो हाइड्रेशन और इश्ट तम आंत समारों को बनाए रखने में योगदान देती है. 3. तर्बूज आगे हमारे पास रसदार तर्बूज है. तर्बूज में असाधारन रूप से उच्च पानी की मात्रा होती है, जिसमें 90 प्रतिशत से अधिक वजन पानी होता है. यह उच्च जल सामगरी हाइड्रेशन को बढ़ावा देने में मदद करती है, मल को नर्म करती है और नर्जली करन से संबंधित कब्ज को रोकती है. स्वस्थ मल त्याक को बनाए रखने और कब्ज को रोकने के यह उच्चित हाइड्रेशन आवश्यक है, इसलिए तर्बूज को अपने आहार में शामिल करें. तर्बूज एक प्राकृतिक मूत्रवर्धक के रूप में भी कार्य करता है, जिसका अर्थ है कि यह मूत्र उत्पादन को बढ़ावा दे सकता है और शरीर से विशाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद कर सकता है. गुर्दे के कार्य का समर्थन करके और मूत्र प्रवाह को बढ़ा कर तर्बूज अप्षिष्ट के उन्मूलन में सहायता करता है और ब्रेहदांत सफाई में योगदान देता है. 4. जामुन ग्लूबेरी, रास्पबरी और स्ट्रोबेरी जैसे जामुन न केवल स्वादिष्ट होते हैं, बलकि एंटि आक्सिडेंट और फाइबर में भी उच्च होते हैं, जो ब्रेहदांत सफाई में सहायता करते हैं. 5. जामुन आहार फाइबर में सम्रिधा हैं, विशेश रूप से अगुलनशील फाइबर. इस प्रकार का फाइबर मल में थोप जोड़ता है, नियमित मल त्याक को बढ़ावा देता है, और कब्ज को रोकता है. 6. स्वस्थ आंत समारों का समर्थन करके, जामुन ब्रेहदांत से अप्षिष्ट और विशाक्त पदार्थों के उन्मूलन में सहायता करता है. जामुन में प्रिबावटिक फाइबर भी होते हैं, जैसे इनूलिन और ओलिगोसी के राइड. ये फाइबर लाबकारी आंत ब प्रेक्टीरिया का एक स्वस्थ संतुलन महत्वपून है. अपने आहार में विभिन प्रकार के जामुन को शामिल करना ब्रेदांत स्वास्थे के लिए लाबकारी योगिकों की एक श्रिंखला प्रदान कर सकता है. पांच, आवोकेडो. आवोकेडो आहार फाइबर, विशेश रूप से घुलनशील फाइबर का एक उतक्रिष्ट स्रोथ है. फाइबर नियमित मल्त्याग को बनाए रखने और कबज को रोकने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है. आवोकेडो मोनो इंसेचुरेटेड वसा, विशेश रूप से ओलिक एसिड में भी सम्रिध है. ये स्वस्थ वसा सूजन को कम करके और समग्र पाचन स्वास्थे का समर्थन करके एक स्वस्थ प्रिहदान्थ में योगदान करते हैं. वे आतों को चिकनाई देने में भी मद ब्रिहदान्थ के माध्यम से मल के चिकनी मार्प को बढ़ावा देते हैं. इसके अलावा, ये फल विटामिन के का एक अच्छा स्रोथ है, जो उचित रक्त के ठक्के और स्वस्थ हांतों के वनस्पतियों को बनाए रखने के लिए आवश्यक है. विटामिन के ये सुनिश् पूची में कुछ जोश जोड़ें. हाला कि तक्नीकी रूप से एक वल नहीं है, नीमबू ब्रेदान्थ सफाई में एक शक्तिशाली सहयोगी है. नीमबू में साइट्रिक एसिद पाचन रसको उत्तेजित करता है और आपके यकृत को पित का उत्पादन करने के लिए प्र इस उश्नकटिबंधिय फल में ब्रोमोलेन होता है, एक एंजाइम जो पाचन समर्थन सहित विभिन स्वास्थे लाभू से जुड़ा हुआ है. ब्रोमोलेन में विरोधी भरकाओ गुण होते हैं और पाचन प्रक्रिया में सहायता करते हुए प्रोटीन को तोड़ने में मदद कर सकते हैं. कुशल पाचन का समर्थन करके, ब्रोमोलेन व्रेहदान्त स्वास्थे को बढ़ावा देता है और सफाई में योगदान देता है. अनानास्पी घुलनशील और अघुलनशील फाइबर दोनों सहित आहार फाइबर का एक अच्छा स्रोत हैं, जो नियमित मलत्याग को बनाए रखने और कबज को रोकने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है. इस फल में फाइबर और पानी की मात्रा के कारण हलका प्राकृतिक रेचक प्रभाव भी होता है, जो मलत्याग को प्रोटसाहित करने और नियमित्ता को बढ़ावा देने में मदद करता है. 8. केला आखिरी लेकिन कम से कम, हमारे पास विनम लेकिन असाधारन केला है. साथ ही वे हाथ पर रखने के लिए एक सुविधाजनक और स्वादिश्ट नाश्टा है. केले में पोटेशियम एक आवश्यक इलेक्ट्रोलाइट है. इलेक्ट्रोलाइट्स पाचंतंत की मांस्पेशियों सहित उचित जल्योजन बनाए रखने और चिकनी मांस्पेशियों के कारिय का समर्थन करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं. ब्रेधांटर में उचित मास पेशी समारो नियमित मल त्याक को बनाए रखने में मदद करता है और धहराव को रोकता है केले आवश्यक पोशक तत्वों से भी भरे होते हैं, जिनमें विटामिन सी और विटामिन बीच है जैसे विटामिन शामिल है, और मैगनिशियम और मैंगनीड जैसे खनेज ये पोशक तत्व समग्र पाचन स्वास्थे का समर्थन करते हैं और एक अच्छी तरह से काम करने वाले ब्रेहदांथ में योगदान करते हैं और वहाँ आपके पास ये है आपके ब्रेहदांथ को तेजी से साफ करने के लिए 8 अद्बुत फल इन फलों को अपने आहार में शामिल करना आपके ब्रिहदांत स्वास्थे के लिए अद्बुत काम कर सकता है उन्हें नियमित रूप से उपभोग करें, हाइडरेटर रहें और इश्ट्थम परिनामों के लिए संतुलित आहार बनाए रखें अपने आहार में कोई भी बदलाव करने से पहले एक स्वास्थे देखभाल पेशेवर से परामर्श करना याद रखें यदि आपको यह वीडियो मददगार लगा है, तो इसे थम्जब देना न भूलें, हमारे चैनल की सदस्यता लें और उस अधिस उचना घंटी को चालू करें ताकि आप हमारे नवीन तम स्वास्थे युक्तियों को कभी न चूकें देखने के लिए धन्यवाद, और हम आपको अगली बार देखेंगे